हेलो फ्रेंट्स, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल विकास 3.1 टैक में तो फ्रेंट्स, यूट्यूब की तरफ से एक बहुत बड़ा अपडेट आया है और शोट्स क्रियेटर के लिए एक बहुत बड़ी खुश खबरी आई है और ये जो अपडेट आया है वो आपको आपके मेल में मिला होगा जैसे आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा हुआ इस तरीके का मेल आपकी जीमेल आईडी पे आया होगा जिससे यूट्यूब चैनल आपका अटैच है तो friends, shorts, creator के लिए बहुत बड़ी खुश खबरी आ गई है और इस अपडेट को मैं इस वीडियो में completely आपको बताने वाला हूँ तो वीडियो बहुत ज़ादा informative है वीडियो को पूरा last तक जरूर देखिएगा वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहनी बार आए है पहली बार मेरे चैनल के उपर आके आपने विजिट किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और notification बेल को on करके उसे all पे सेट कर लें जिससे आपको मेरे आने वाली हर एक नई वीडियो के अपडेट सबसे पहले मिले तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं अपने mobile phone की स्क्रीन के उपर और यहाँ पर मैंने वो mail open किया हुआ है आप देख सकते हैं जो आपको भी आपकी email id के उपर आया होगा today मतलब आपका जो short revenue है वो today से start हो गया है यह तीन दिन पहले का है मतलब एक तारिक के असपास आपको भी mail आया होगा एक है दो तारिक में ठीक है तो आप भी जरूर चेक करें इस mail को तो यहां पर लिखा हुआ है नीचे ही मेरे चैनल का नाम है आपकी चैनल का नाम लिखा होगा Shorts ad revenue sharing start today's we are expanding our ad revenue sharing module so all monetizing partners with short views can start to earn from the ads that run between videos in the short feed no matter the video format you use to create we want to ensure you have the opportunity to grow, earn and succeed मतलब यहां पर लिखा हुआ है कि अब से आपका short feed के अंदर जो आपकी वीडियो जाएंगे उस पर ads आएंगे और उसके तुरू आप earning कर पाएंगे और यह matter नहीं करता कि आपने किस format में अपनी short video को बनाया है चाहे आप 9-16 में बनाएं चाहे square size में बनाएं ठीक है वो फिर भी आपको short feed में जाएगा और उस पर ads चलेंगी अगर आप monetization partner मतलब आपका channel monetize है तो ठीक है मतलब यहां पर लिखा हुए कि अगर आपने पहले ही जो इसकी terms and condition है पहले notification आया था अगर आपने उसे accept कर लिया है इसकी short monetization की terms को तो तो सब कुछ ठीक है और आपकी जो earning है वो शुरू हो जाएगी एक February से ठीक है एक February से शुरू हो गई है your short views on your existing and new short upload will automatically considered for short ad revenue sharing मतलब आप एक February से अब जो भी आप video डाल रहे होंगे उस सब पर ads आएंगे अगर आपका channel monetize है तो आपने पहले ही इसकी monetization policy को accept कर लिया है तो ठीक है number two में है अगर आपने accept नहीं किया है if you have not yet accepted the new base terms and short monetization module you will not be eligible to earn shorts ad revenue until you do lose so मतलब अगर आपने accept नहीं किया है तो जब तक आप accept नहीं करेंगे तब तक आप eligible नहीं होंगे short से पैसे कमाने के लिए तो to start earning on short feeds तो इससे earning start करने के लिए आपको क्या करना है इस जो यहाँ पर go to studio लिखा हुआ है इस पर click करना है और इसकी बात जो review and accept आपके सामने आएगा उसे आपको accept कर लेना है अगर मैं इस पर click करूंगा तो मेरे को यहाँ पर कुछ और दिखाएगा कि मैंने कि मैंने पहले accept कर लिया है already मुझे इसमें accepted दिखाएगा लेकिन अगर आपने नहीं किया है तो आप इस go to studio वाले option पर click करेंगे और review और accept का आपका option एक आएगा आपके pop-up window आएगी उसे आपको okay कर देना है accept कर लेना है और आपकी भी ads पर जो आपकी short वीडियो है उन पर ads चलना शुरू हो जाएंगी तो यह update था जो YouTube की तरफ से shorts creators को मिला है अब आप भी shorts से earning शुरू कर सकते हैं तो बहुत बड़ी खुश कबरी आप लोगों के लिए यह तो friends उमीद करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी अगर फिर भी वीडियो से related कोई question है कोई query है तो आप मुझे नीचे comment section में comment करके पूछ सकते हैं और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो पसंद आई हो तो इसे like और share जरूर करें thank you